हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सबका Engineers Wallah चैनल पर। कल आपका रिजल्ट आया था MP-SUB Engineer का, Madhya Pradesh professional examination board sub engineer का रिजल्ट आया था। जिन जिनका सिलेक्शन हो चुका है इसमें बहुत बहुत कंग्रेचुलेशंस। इस वीडियो में हम देखेंगे कौन क्या कट ऑफ रही थी अलग अलग डिपार्टमेंट्स की। बहुत सारी वैकेंसियां आपको देखने को मिली थी, बहुत सारी वैकेंसीज अलग अलग डिपार्टमेंट में एमपी में आपको देखने को मिली, उसी के बारे में बात करते हैं इस वीडियो के अंदर, ठीक है। मध्य प्रदेश कर्मचारी चयन मंडल भोपाल और उसके परीक्षा परिणाम के बारे में हम बात कर रहे हैं यहाँ पर, ठीक है। अब जैसे ये नोटिफिकेशन है, ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन है, रिलीज हुआ था कल 10 फरवरी 2023 को कल रिलीज हुआ था ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन, वही मैं आपको शोकेस कर रहा हूं यहां पर, ठीक है। देखो यहां पर क्या है, professional examination board sub engineer electrical और मैकेनिकल। सबसे पहला डिपार्टमेंट देखो क्या है, कार्यालय प्रमुख अभियंता लोक स्वास्थ्य यांत्रिकी विभाग, ठीक है। स्वास्थ्य यांत्रिकी विभाग का अनरिजर्व्ड, यूआर मतलब अनरिजर्व्ड, एससी एसटी अलग अलग कैटेगरीज हैं। 156 आपकी कट ऑफ इसकी गई थी अनरिजर्व्ड कैटेगरी के अंदर, 156.33 कट ऑफ गई थी। जनरली कट ऑफ इसी रेंज के अंदर जाती रही है एमपीपीबी की। आपको लास्ट ईयर का पैटर्न भी आइडिया होगा, ठीक है। एससी की कट ऑफ 140, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस, देखो सेकंड हाईएस्ट कट ऑफ आपकी ईडब्ल्यूएस की गई थी, that was 151.96, ये आपका रहा। और ओबीसी अगर देखोगे तो ओबीसी का आपके पास था 135.68, ठीक है। तो ये जनरली कट ऑफ आपकी इस लगभग इस रेंज के अंदर गई थी 135 से 156 के बीच में इस पर्टिकुलर डिपार्टमेंट के अंदर, ठीक है। देखो आगे मूव ऑन करते हैं। कार्यालय प्रमुख अभियंता उसी का है आपके पास, इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल में, स्वास्थ्य यांत्रिक विभाग का ही, SC ST female candidate और सबका ओबीसी का भी। और इस तरह से देखो देख सकते हो आप जो फिजिकली हैंडीकेप ईएच और एलडी कैटेगरी के स्टूडेंट्स है उनके भी आपके पास कट ऑफ लगभग 105 और 107.12 के आसपास कट ऑफ देखने को मिली है यहाँ पर, ठीक है। तो टोटल ये जो इस डिपार्टमेंट था, इस टोटल इसमें देखो 21 वैकेंसीज, यहां पर 21 टोटल इन्होंने एप्लीकेंट्स को सेलेक्ट किया है इस पर्टिकुलर डिपार्टमेंट के अंदर, एमपीपीबी के अंदर, ठीक है। ओके, अब देखो नेक्स्ट कौन सा विभाग था, कार्यालय प्रमुख अभियंता लोक स्वास्थ्य अभियांत्रिकी विभाग। इसमें ओबीसी का जो कैटेगरी का कट ऑफ गया था that was 147.79, ये कट ऑफ आपका इस वाले पर्टिकुलर डिपार्टमेंट में गया है, ठीक है। इसी तरह से अब और भी देख सकते हो आप, ओबीसी जो है female candidates, OBC female candidate का भी 134.134.43 ये कट ऑफ गया। तो टोटल 10 कैंडिडेट्स, 10 एप्लीकेंट्स को यहां भी सेलेक्ट किया गया है। नेक्स्ट आप डिपार्टमेंट देखो, प्र, प्रमुख अभियंता जल संसाधन विभाग जो इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल सब इंजीनियर का था, यहां पर भी अंडर अनरिजर्व्ड कैटेगरी मतलब जनरल कैटेगरी कट ऑफ गई है 155.44 और ये पूरा टेबल आपको यहां पर इस तरह से दिखाया गया, ठीक है। ये पूरा ही रिजल्ट है आपका जो आपने देखा होगा, अलग अलग OBC, for example OBC cut off देखो 148.26 और सिमिलरली आपके पास जो ईडब्ल्यूएस की कट ऑफ है जनरली that was 151.51। तो एक सिमिलर रेंज, वही उसी रेंज के अंदर आपकी कट ऑफ गई है जो एक्सपेक्टेड भी थी। एमपीपीबी सब इंजीनियर के लिए जो एक्सपेक्टेड रेंज थी उसी रेंज में भी आपकी कट ऑफ गई है। That is generally आपके हमने देखा है कि 140 से 160 के बीच में ही जनरली इसकी कट ऑफ रेंज करती है, अलग अलग डिपेंडिंग अपॉन the vacancies अलग अलग डिपार्टमेंट के अंदर, और वही आपको यहाँ पर देखने को मिला है।
ठीक है। सिमिलरली यही इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल sub engineer, उसी के आपके वैकेंसीज है, फीमेल कैंडिडेट्स और एससी एसटी कैंडिडेट्स की भी वैकेंसी देखो इस तरह से, ठीक है। यहां पर आपको अलग अलग तरह से कट ऑफ देखने को मिली होगी। सिमिलरली टेबल को आगे करते हैं, 128 कैंडिडेट्स उस डिपार्टमेंट के अंदर आपको सेलेक्ट किए गए यहाँ पर, ठीक है। नेक्स्ट डिपार्टमेंट है प्रमुख अभियंता जल संसाधन विभाग संसाधन भवन भोपाल। <clears throat> यहां पर देखोगे तो अनरिजर्व कैटेगरी इस वाली पर्टिकुलर में गया है 140.39, यहां पर आपका 140.39 अनरिजर्व कैटेगरी। फीमेल की बात करेंगे तो 128, 128.75 ये फीमेल कैटेगरी के अंदर आपकी कट ऑफ यहां पर देखने को मिली है। सिमिलरली <coughs> एससी की कट ऑफ 129, एससी की कट ऑफ 120, फीमेल कैंडिडेट्स की 120.68, बहुत ज्यादा डिफरेंस दोनों में नहीं देखने को मिला यहां पर। एससी और एसटी में भी देखोगे तो 118.8 और आपके पास 86.08, ये आपके अलग अलग कट ऑफ रही है एसटी की, फीमेल कैंडिडेट्स और जनरल कैंडिडेट्स की, ठीक है। उसके बाद यहां पर टोटल 273, 273 टोटल आपका यहां पर नंबर ऑफ एप्लीकेंट सेलेक्ट किए गए, ठीक है। नेक्स्ट देखो group three sub engineer recruitment की बात हो रही है, Madhya Pradesh urban development company limited, ये नेक्स्ट डिपार्टमेंट है आपका। नेक्स्ट आपका था Madhya Pradesh urban development company limited. यहां पर अगर अनरिजर्व की कैटेगरी देखें तो यहां आपकी गई है 144.19। सिमिलरली अगर देखोगे यहीं पर ईडब्ल्यूएस का देखोगे तो ईडब्ल्यूएस का आपके पास गया है 142.91। अनरिजर्व में फीमेल कैटेगरी उनका गया आपके पास फीमेल कैटेगरीज के अंदर 127.94, ठीक है, फीमेल कैटेगरी में 127.94। सिमिलरली यहां पर ईडब्ल्यूएस ओबीसी, ओबीसी की कट ऑफ गई है 135.52, this was the cut off for OBC for this particular department. अब अगर नेक्स्ट डिपार्टमेंट की तरफ मूव करते हैं तो MP warehousing and logistic corporation Bhopal, इसमें एससी की वैकेंसी थी, एससी के अराउंड ऑफ गई है 131.34 आपके पास लगभग इसकी कट ऑफ गई है एमपी की। यहां पर देखोगे MP warehousing logistic sub engineer MP संविदा मतलब कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे जो था MP warehousing and logistic corporation के अंदर, यहां पर आपके पास अनरिजर्व्ड की जो वैकेंसी अनरिजर्व्ड की कट ऑफ गई है दैट इज 124.34, ठीक है, इतना अनरिजर्व्ड कट ऑफ गई है। तो पूरी टेबल आपको अलग अलग डिपार्टमेंट के अंदर MP पीईबी sub engineer के रिजल्ट जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर, ठीक है। एक डिपार्टमेंट आपका था गृह निर्माण एवं अधोसंरचना विभाग मंडल भोपाल, ठीक है, यहाँ पर भी देखोगे तो यहाँ पर भी आपकी कट ऑफ लगभग 154 के अराउंड अनरिजर्व्ड की गई है और फीमेल कैंडिडेट्स की गई है 127.1, ठीक है। अलग अलग डिपार्टमेंट जो है, अलग अलग डिपार्टमेंट उसके अंदर आपके पास वैकेंसीज जो भी थी उसके अकॉर्डिंग जो कट ऑफ है, जिस रेंज में एक्सपेक्टेड कट ऑफ दी थी, जिस रेंज में एक्सपेक्टेड कट ऑफ मानी जा रही थी, सोची जा रही थी, उसी रेंज में लगभग आपको देखी गई, देखने को भी मिली है, ठीक है। नेक्स्ट देखोगे यहाँ पर इलेक्ट्रिकल के लिए, तो सिविल के लिए था सारा, अब इलेक्ट्रिकल के लिए देखोगे तो इलेक्ट्रिकल के लिए कट ऑफ अगर फीमेल कैंडिडेट्स के देखोगे अनरिजर्व के लिए दैट वाज 144.48 ये आपके पास फीमेल कैंडिडेट्स के लिए कट ऑफ यहाँ पर रही है, ठीक है। <coughs> ओके, ओबीसी और SC ST, SC SC cut off आपके पास लगभग 144.92, यहां देखोगे तो 126.84, ठीक है, जो एसटी कट ऑफ थी। ओबीसी की कट ऑफ आपके पास 151.29, ये कट ऑफ आपके पास रही थी। अगर ओबीसी फीमेल कैटेगरी की देखेंगे तो दैट वाज 149.75, ये आपके फीमेल कैटेगरी कट ऑफ थे। इस तरह से अलग अलग डिपार्टमेंट और भी हैं, जैसे कार्यालय प्रमुख अभियंता, लोक स्वास्थ्य यांत्रिक विभाग, सिविल की अगर बात की जाए, अभी तक हम इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल की बात कर रहे थे, सिविल की बात करोगे तो सिविल के अंदर जनरल की अनरिजर्व्ड की कैटेगरी कट ऑफ गई है 144.39, ठीक है। और फीमेल कैंडिडेट्स की बात करेंगे इसी के अंदर तो अनरिजर्व्ड के अंदर फीमेल कैंडिडेट की गई है 123.43, मतलब स्लाइटली कम गई है जितना इलेक्ट्रिकल मैकेनिकल की गई थी उससे थोड़ा कम आपके पास कट ऑफ यहाँ देखने को मिली है, ठीक है। तो ये सारा डिपार्टमेंट आपका सिविल का ही है, अलग अलग S C, S T, OBC, male और फीमेल कैंडिडेट्स की अलग अलग रेंज में कट ऑफ आपको देखने को मिली, ठीक है। नेक्स्ट पोस्ट थी deputy manager, manager sub engineer civil, ये भी कॉन्ट्रैक्ट बेस संविदा के बेसिस पे मध्य प्रदेश जल निगम में, मध्य प्रदेश जल निगम जो है उसके अंदर देखोगे अनरिजर्व्ड की कैटेगरी कट ऑफ गई है 144.07 और फीमेल कैंडिडेट की देखोगे तो 120.29 कैटेगरी ये आपके पास यहाँ पर कट ऑफ यहाँ पर रही है। डेप्यूटी मैनेजर जो कॉन्ट्रैक्ट बेसिस के ऊपर पी में वैकेंसी आई थी उसकी कट ऑफ, ठीक है। तो जनरली बहुत सारी वैकेंसीज हैं, जैसे <clears throat> सब इंजीनियर, प्रमुख अभियंता, जल संसाधन विभाग, सिविल, <clears throat> सिविल की बात करेंगे तो यहां पर भी 145.51, यहां पर अनरिजर्व्ड की फीमेल की देखोगे तो दैट इज 126.93, ये फीमेल की कैटेगरी कट ऑफ थी, ठीक है। ओबीसी की देखोगे, ओबीसी यहाँ पे 137, <coughs> ओबीसी की यहाँ पर 137 और ओबीसी फीमेल की अगर बात करेंगे तो 118.94, that is for OBC female, ठीक है। एससी एसटी की भी यहाँ पर कट ऑफ 125, 116, 112 और 103.77 ये कट ऑफ आपको देखने को मिली, <coughs> ठीक है। सिमिलरली सिविल का ही पूरा पूरा बताया यहाँ पर। संविदा के ऊपर सब इंजीनियर सिविल, प्रमुख अभियंता, जल संसाधन विभाग सिविल के लिए, सिविल के लिए वैकेंसी देखोगे सिविल के लिए 123.2, बहुत ही बढ़िया, मतलब कट ऑफ जो है जितनी एक्सपेक्टेड थी, जिस तरह की प्रिपरेशन आप लोगों की करवाई गई थी उसी लेवल की प्रिपरेशन के अकॉर्डिंग ही आपके पास पूरा सिलेबस यहाँ पर कवर भी किया गया था, ठीक है। जिस तरह के एक्सपेक्टेड कट ऑफ थी उसी रेंज के अंदर आपको कट ऑफ यहाँ पर देखने को मिल रही है। सब इंजीनियर, प्रमुख अभियंता, जल संसाधन विभाग की मैं बात कर रहा हूँ यहाँ पर। नेक्स्ट देखो सिविल, सेम उसी संविदा का S C S T OBC female EWS unreserved category, सभी कैटेगरी के अंदर आपके पास देखी गई है सब इंजीनियर के लिए। सिमिलरली ड्राफ्टमैन की वैकेंसी भी आई थी, ड्राफ्टमैन की वैकेंसीज के लिए 161.1, 161.44 ये वैकेंसी, ये कट ऑफ आपके पास रही है अनरिजर्व्ड कैटेगरी की, ठीक है। फीमेल की बात करेंगे यहाँ पर ओबीसी की कैटेगरी जो है that is 154.77, similarly SC की कैटेगरी में 142.71। तो इस तरह से आपको सारा इस पूरे पीडीएफ के अंदर देखने को मिलेगा, अलग अलग तरह की कैटेगरी के अंदर ड्राफ्टमैन। अब सब इंजीनियर सिविल बैकलॉग, जो बैकलॉग वैकेंसीज के लिए था उसके लिए भी आपको पूरा यहाँ पर डिटेल गिवन है। सिमिलरली सिविल में बैकलॉग यहाँ पर देखेंगे सब इंजीनियर जो संविदा की 20 संविदा के आपके पास देखने को मिली थी कॉन्ट्रैक्चुअल बेसिस पे, उसका अगर बैकलॉग देखोगे तो बैकलॉग का पूरा कट ऑफ एनालिसिस आपको यहाँ पर डायरेक्ट नोटिफिकेशन में गिवन है। अब नेक्स्ट आप देखो प्रमुख अभियंता लोक निर्माण विभाग एमपी भोपाल, यहां पर इलेक्ट्रिकल और इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए, इलेक्ट्रिकल और इलेक्ट्रॉनिक के लिए अनरिजर्व्ड फीमेल की कट ऑफ जो गई है that is 150.82, this is for female candidates of unreserved category. Similarly OBC और ईडब्ल्यूएस, देखो ईडब्ल्यूएस की जो कट ऑफ आपके पास जा रही है दैट इज 153.41, ये ईडब्ल्यूएस कट ऑफ गई है, जो अनरिजर्व की फीमेल कैटेगरी से थोड़ी कंपैरेटिवली देखोगे तो ज्यादा कट ऑफ यहां पर देखने को मिलेगी। ओबीसी की कट ऑफ भी लगभग लगभग काफी सिमिलर है 151.29, मतलब यहां पर इस पर्टिकुलर डिपार्टमेंट में आपको कट ऑफ जो है थोड़ी ज्यादा देखने को मिली है, ठीक है। नेक्स्ट देखो इलेक्ट्रिकल और इलेक्ट्रॉनिक संविदा, यहां पर देखोगे तो यहां आपको कट ऑफ देखने को मिल रही है। नंबर ऑफ कैंडिडेट, सिमिलरली ग्रामीण अभियंता, प्रमुख अभियंता ग्रामीण यांत्रिकी सेवा एमपी भोपाल, यहां पर कट ऑफ जो देखोगे सब इंजीनियर की, तो बहुत सारे डिपार्टमेंट, बहुत सारी वैकेंसीज, उसका पूरा एनालिसिस <coughs> जो है वो आपको यहां पर कट ऑफ एनालिसिस देखने को मिल रहा है। बहुत सारे स्टूडेंट्स ने ये एग्जाम भी दिया था बहुत सारे विभाग के लिए, ठीक है। तो सब इंजीनियर सिविल प्रमुख अभियंता ग्रामीण यांत्रिकी सेवा एमपी भोपाल, इसके लिए हमने कट ऑफ देखेंगे तो कट ऑफ अनरिजर्व कैटेगरी की थी 144 144.36, ये कैटेगरी कट ऑफ थी। फीमेल का कैंडिडेट देखोगे तो दैट इज 120.1, ठीक है। इस तरह से कंप्लीट डिटेल आपको अलग अलग डिपार्टमेंट की, असिस्टेंट मैनेजर प्रिंटिंग हुआ, सब इंजीनियर संचालक संचालय, ये जो है नागरिकता प्रशासन एवं विकास, ये डिपार्टमेंट की वैकेंसीज, सारे डिपार्टमेंट की वैकेंसीज का कंप्लीट डिटेल इस पर्टिकुलर पीडीएफ में आपको देखने को मिल रहा है, ठीक है। नगर पालिका निगम Gwalior mechanical electrical electronics electronics विभाग की जो वैकेंसी थी इसके अंदर भी वैकेंसी है। नगर पालिका निगम मुरैना, जितने भी सारे डिपार्टमेंट आपके पास यहाँ देखने को मिले थे, एमपी पुलिस आवास एवं अधोसंरचना विकास निगम जो आपके पास जो है यहाँ पर सब इंजीनियर इलेक्ट्रिकल संविदा की वैकेंसी, यहाँ पे अनरिजर्व कैटेगरी की 149.17, ठीक है, ओबीसी की 146.53 और यहाँ पर ओबीसी फीमेल कैंडिडेट की 125.83। इस तरह से ये कंप्लीट रिजल्ट आपका एमपीपीबी एग्जामिनेशन बोर्ड ने जारी किया था 10 फरवरी को। आई होप काफी लोगों का एग्जाम बहुत सही गया होगा, ठीक है। और बहुत लोग यहाँ पर एक लिस्ट भी जारी करी है टॉप एप्लीकेंट्स की, जो टॉप रैंकर्स है सबको कॉन्ग्रेचुलेशन। टॉप 10 रैंकर्स यहाँ पर हैं, जय किशन, अरविंद, पुष्कर, मनीष, सबके यहाँ मार्क्स भी यहाँ शोकेस कर रखे हैं। इस तरह से एमपीपीबी का रिजल्ट काफी लोगों का डिटेल में डिस्कस हो गया था। ऐसे ही और भी नोटिफिकेशन जो भी रिजल्ट के आते रहेंगे Engineers Wallah आप लोगों के लिए लेके आता रहेगा। और बहुत बहुत बधाई जितने भी एमपीपीबी के स्टूडेंट्स हैं, congratulation to all, thank you.